Hello friends, welcome to exam Soch पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं lucent किताब का निचोड़, lucent के 501 वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। फ्रेंड्स, मैंने इसकी part one and part two already upload कर दी है। अगर आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप उसे जरूर देखिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई थी? तो संविधान सभा की अंतिम बैठक 24 जनवरी 1950 को हुई थी, संविधान सभा की अंतिम बैठक। अगला क्वेश्चन, आपात उपबंध संविधान के किस भाग में सम्मिलित हैं? संविधान के भाग 18 में आपात उपबंध सम्मिलित हैं, संविधान के भाग 18 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख किस अनुसूची में किया गया है? नौवीं अनुसूची में किया गया है। राज्य के द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख संविधान की नौवीं अनुसूची में किया गया है। अगला क्वेश्चन, संविधान में अंतःकरण की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में दी गई है? तो किस अनुच्छेद के द्वारा दी गई है संविधान में अंतःकरण की स्वतंत्रता? संविधान में अनुच्छेद 25 के द्वारा दी गई है, अनुच्छेद 25 के द्वारा। अगला क्वेश्चन, भारत के किस उपराष्ट्रपति का निधन कार्यकाल के दौरान हुआ था? डॉक्टर राधाकृष्ण कांत का निधन उपराष्ट्रपति कार्यकाल के दौरान हुआ था। अगला क्वेश्चन, राजभाषा विभाग किस मंत्रालय के अधीन काम करता है? गृह मंत्रालय, होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत राजभाषा विभाग मंत्रालय कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? सात सदस्य होते हैं। राज्यसभा के सात सदस्य होते हैं लोक लेखा समिति में। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम राष्ट्रीय आपात की घोषणा कब की गई थी? 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को प्रथम राष्ट्रीय आपात की घोषणा की गई थी, 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? गणेश वासुदेव मावलंकर लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे, गणेश वासुदेव मावलंकर। अगला क्वेश्चन है, बयालीसवां संविधान संशोधन कब किया गया? 1976 में बयालीसवां संविधान संशोधन किया गया था और बयालीसवां संविधान संशोधन सबसे इंपॉर्टेंट संविधान संशोधन है, इसे लघु संविधान भी कहा जाता है। बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया था 1976 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा सदस्य के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? 30 वर्ष है। राज्यसभा सदस्य के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप कब अपनाया था? 22 जुलाई 1947 को राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप संविधान सभा ने अपनाया था, 22 जुलाई 1947 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रगीत वंदे मातरम को गाने का समय कितना है? एक मिनट पाँच सेकंड है। राष्ट्रगीत वंदे मातरम को गाने का समय एक मिनट पाँच सेकंड है।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? राष्ट्रपति में निहित होती है। भारतीय संघ की कार्यपालिका शक्तियां राष्ट्रपति में निहित होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा का पहली बार गठन कब हुआ था? तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को राज्यसभा का पहली बार गठन हुआ था, तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेवाओं पर कर का प्रावधान किस संविधान संशोधन के द्वारा किया गया? अट्ठासीवें संविधान संशोधन के द्वारा सेवाओं पर कर का प्रावधान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया? उनहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया था, उनहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस भाग में नागरिकता से संबंधित प्रावधानों का वर्णन किया गया है? भाग दो में नागरिकता से संबंधित प्रावधानों का वर्णन किया गया है, भाग दो में। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा का गठन कब किया गया था? वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में संविधान सभा का गठन किया गया था, जो भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा के लिए कुल तीन सौ नवासी सदस्यों में से प्रांतों के लिए निर्धारित कितने सदस्यों के लिए चुनाव हुए? तीन सौ, दो सौ छियानवे सदस्यों के चुनाव हुए थे, दो सौ छियानवे सदस्यों के। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करते हुए देता है? उपराष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र देता है। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह किस उच्च न्यायालय के आधिकारिकता में आता है? कलकत्ता उच्च न्यायालय के आधिकारिकता में आता है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह कलकत्ता उच्च न्यायालय के आधिकारिकता में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दल बदल से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख किस अनुसूची में किया गया है? दसवीं अनुसूची में किया गया है। दस दल बदल से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख दसवीं अनुसूची में किया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्वतंत्रता के बाद सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया था? आंध्र प्रदेश का गठन किया गया था और उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश का गठन किया गया था स्वतंत्रता के बाद। और भाषा के आधार पर पहला राज्य आंध्र प्रदेश ही है जिसे बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेस की स्वतंत्रता का वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है? तो किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता का वर्णन दिया गया है? अनुच्छेद उन्नीस ए में प्रेस की स्वतंत्रता का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक कर्तव्यों को किस समिति की अनुशंसा पर संविधान में सम्मिलित किया गया था? सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर मौलिक कर्तव्यों को संविधान में सम्मिलित किया गया था और बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को उन्नीस सौ छिहत्तर में सम्मिलित किया गया था।
अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान के किस प्रावधान को संविधान की आत्मा कहा जाता है? संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा कहा जाता है और अनुच्छेद 32 में संवैधानिक उपचारों का अधिकार बताया गया है और इसे संविधान की आत्मा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की संघात्मक व्यवस्था किस देश के संविधान से प्रभावित है? कनाडा के संविधान से प्रभावित है। भारत की संघात्मक व्यवस्था कनाडा के संविधान से प्रभावित है। अगला क्वेश्चन है, भारत में आकस्मिकता निधि किसके अधिकार में रखी गई है? राष्ट्रपति के अधिकार में रखी गई है। भारत में आकस्मिकता निधि राष्ट्रपति के अधिकार में रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विस्तरीय पंचायती राज प्रणाली की सिफारिश किस समिति ने की है? अशोक मेहता समिति ने की है। द्विस्तरीय पंचायती राज प्रणाली की सिफारिश अशोक मेहता समिति ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है? अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता को दंडनीय अपराध बताया गया है, अनुच्छेद 17 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के प्रधानमंत्री के वेतन व पूर्वापेक्षा पर निर्णय किसके द्वारा होता है? संसद के द्वारा होता है। संसद भारत के प्रधानमंत्री के वेतन व पूर्वापेक्षा पर निर्णय करता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को शामिल करने की प्रेरणा किस देश के संविधान से मिली है? आयरलैंड के संविधान से भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व शामिल किए गए हैं आयरलैंड के संविधान से। अगला क्वेश्चन, वर्तमान में राज्यसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है? 245 है। राज्यसभा के सदस्यों की संख्या वर्तमान में 245 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? छह वर्ष होता है। मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल छह वर्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक द्वारा किए गए लेखा परीक्षण संबंधी प्रतिवेदनों की जांच किसके द्वारा की जाती है? लोक लेखा समिति के द्वारा की जाती है। अगला क्वेश्चन, पंचायती राज को संवैधानिक रूप से किसके द्वारा दिया गया है? वर्ष उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक रूप दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र तथा एक अथवा उससे अधिक राज्यों में होने वाले विवाद के मामले किस न्यायालय में प्रारंभ हो सकते हैं? उच्चतम न्यायालय में प्रारंभ हो सकते हैं। अगला क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव किस प्रणाली द्वारा होता है? एकल संक्रमणीय प्रणाली के आधार पर भारत के राष्ट्रपति का चुनाव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिसीमन आयोग का अध्यक्ष होता है। मुख्य चुनाव आयुक्त होता है। परिसीमन आयोग का अध्यक्ष मुख्य चुनाव आयुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल अधिकार संबंधी विचारधारा का प्रादुर्भाव कब हुआ था? फ्रांस की क्रांति के बाद वर्ष उन्नीस सौ नवासी में मानव अधिकारों की घोषणा की गई, वर्ष उन्नीस सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यायालयों को आदेश पत्र जारी करके किसी कार्यवाही को इसलिए रोकना क्योंकि वो उसके अधिकार क्षेत्र के बाहर है, क्या कहलाता है? प्रतिषेध कहलाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान अधिनियम में पहला संशोधन कब किया गया? उन्नीस सौ इक्यावन में पहला संविधान संशोधन किया गया था और पहले संविधान संशोधन के द्वारा नौवीं सूची को संविधान में जोड़ा गया था, पहले संविधान संशोधन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान में किसकी स्थिति राज्य के प्रमुख शासक की होती है? राज्यपाल की होती है। संविधान में राज्य के प्रमुख प्रमुख शासक राज्यपाल होता है, राज्य का प्रमुख शासक राज्यपाल होता है। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा में मुस्लिम वर्ग के कितने प्रतिनिधि थे? इकतीस प्रतिनिधि थे। संविधान सभा में मुस्लिम वर्ग के इकतीस प्रतिनिधि थे। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य के लोगों को दोहरी नागरिकता प्राप्त है? जम्मू कश्मीर के राज जम्मू कश्मीर राज्य के लोगों को दोहरी नागरिकता प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा के सदस्यों को कैसे चुना जाता है? राज्य की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य के द्वारा राज्यसभा के सदस्यों को चुना जाता है। अगला क्वेश्चन, प्रत्येक मंडलीय परिषद का पदेन सभापति कौन होता है? केंद्रीय मंत्री होता है। प्रत्येक मंडलीय परिषद का पदेन सभापति केंद्रीय मंत्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति किस अनुच्छेद के द्वारा दी गई है? अनुच्छेद बहत्तर में बताया गया है राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, तादर्थ झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। तादर्थ झंडा समिति के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1945 ईस्वी में गठित अंतरिम मंत्रिमंडल में रेलवे मंत्री कौन थे? आसफ अली थे रेलवे मंत्री, आसफ अली थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विरासत पशु 2010 में किसे घोषित किया गया? हाथी को भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु 2010 में घोषित किया गया। अगला क्वेश्चन, संविधान सभा की परामर्श समिति के अध्यक्ष कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। संविधान सभा की परामर्श समिति के अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन के संबंध में किस अनुसूची में प्रावधान किए गए हैं? पांचवी अनुसूची में प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता प्रदान की गई है? अनुच्छेद 26 में स्वतंत्रता प्रदान की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्तीय आपात की चर्चा संविधान के किस अनुच्छेद में की गई है? अनुच्छेद 360 में वित्तीय आपात की चर्चा की गई है। अनुच्छेद 360 में वित्तीय आपात के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन, भारत के उच्चतम न्यायालय में कुल कितने न्यायाधीश हैं? इकतीस न्यायाधीश होते हैं भारत के उच्चतम न्यायालय में, इकतीस न्यायाधीश होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्चतम न्यायालय की स्थापना सबसे पहले कहाँ की गई? कलकत्ता में अठारह सौ बासठ में पहली बार उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई थी कोलकाता में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के कितने राज्यों में विधान परिषद कार्यरत है? छह राज्यों में विधान परिषद कार्यरत है, कुल छह राज्यों में। अगला क्वेश्चन है, सरकरिया आयोग का गठन कब किया गया? उन्नीस सौ तिरासी में सरकरिया आयोग का गठन किया गया था, 1983 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? वाई बी रेड्डी थे। चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष वाई बी रेड्डी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन कब किया गया था? 2 सितंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन किया गया था, 2 सितंबर 1946 में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान सभा की कार्य संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे? के एम मुंशी थे। संविधान सभा की कार्य संचालन समिति के अध्यक्ष के एम मुंशी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में गणतंत्र की अवधारणा कहाँ से ली गई है? फ्रांस से ली गई है। भारतीय संविधान में गणतंत्र की अवधारणा फ्रांस के संविधान से अपनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के एकमात्र निर्विरोध निर्वाचित राष्ट्रपति कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी थे। एकमात्र निर्विरोध निर्वाचित राष्ट्रपति नीलम संजीव रेड्डी थे। अगला क्वेश्चन, उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की पेंशन किस निधि से दी जाती है? भारत के संचित निधि से उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की पेंशन दी जाती है, भारत के संचित निधि से। अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के द्वारा भूतपूर्व देशी रियासतों के शासकों का प्रीवी पर्स समाप्त कर दिया गया? छब्बीसवें संविधान संशोधन के द्वारा भूतपूर्व देशी रियासतों के शासकों का प्रीवी पर्स समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली का नाम बदलकर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र कर दिया गया? उनहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली का नाम बदलकर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन, भारत में किसी राज्य को विशेष राज्य का दर्जा किस फार्मूले के आधार पर दिया जाता है? गाडगिल फार्मूले के आधार पर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष के संविधान संशोधन के द्वारा की गई थी। इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा की गई थी। भारत में मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन, भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? भारत का महान्यायवादी भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है। क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत संघ लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान है? अनुच्छेद 315 का में बताया गया है संघ लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान अनुच्छेद 315 का में बताया गया है। अगला क्वेश्चन, किसी राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी कौन होता है? एडवोकेट जनरल होता है। किसी राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी एडवोकेट जनरल होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्वजनिक उपक्रम समिति में राज्यसभा के सदस्यों की संख्या कितनी होती है? सात सदस्य होते हैं। सार्वजनिक उपक्रम समिति में राज्यसभा के सात सदस्य होते हैं। अगला क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष के लिए उच्च न्यायालय का एडवोकेट होना चाहिए? दस वर्ष का एडवोकेट होना होना चाहिए उच्च न्यायालय का, दस वर्ष का एडवोकेट होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, जम्मू कश्मीर का संविधान कब लागू हुआ? 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को जम्मू कश्मीर का संविधान लागू हुआ था, 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी क्षेत्र को अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसे प्राप्त है? केवल राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त है कि किसी क्षेत्र को अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति क्षेत्र घोषित कर सकता है, केवल राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा प्रस्तावना में कौन से शब्द जोड़े गए थे? तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा पहली बार संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किया गया और इसके द्वारा समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता शब्द जोड़े गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आधार पर लगाया जा सकता है? संविधान के अतिक्रमण पर राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जा सकता है जब संविधान का अतिक्रमण हो। अगला क्वेश्चन है, किस राष्ट्रपति का निर्वाचन दूसरे चक्र की मतगणना द्वारा हुआ? बीबी गिरी के। अगला क्वेश्चन है, किस राष्ट्रपति का निर्वाचन दूसरे चक्र की मतगणना द्वारा हुआ? बीबी गिरी का निर्वाचन दूसरे चक्र की मतगणना के द्वारा हुआ था, बीबी गिरी का। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के छत्तीसवें संशोधन के फलस्वरूप पूर्ण राज्य का दर्जा किसे दिया गया था? सिक्किम को दिया गया था। छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा सिक्किम को एक पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था सिक्किम को। और छत्तीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर में किया गया था। उन्नीस सौ पचहत्तर में छत्तीसवां संविधान संशोधन किया गया था। अगला क्वेश्चन, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितने वर्ष के लिए किया जाता है? छह वर्ष के लिए किया जाता है। राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव छह वर्ष के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने संसद के मौलिक अधिकारों में संशोधन करने की शक्ति को मान्य किया? केशवानंद भारती वाद में मौलिक अधिकारों में संशोधन करने की शक्ति को मान्य किया केशवानंद भारती वाद में। अगला क्वेश्चन, वित्त आयोग की सिफारिशों को संसद के समक्ष कौन रखवाता है? राष्ट्रपति रखवाता है। वित्त आयोग की सिफारिशों को संसद के समक्ष राष्ट्रपति रखवाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, प्रांतों में द्वैध शासन को उत्तरदायी सरकार द्वारा प्रतिस्थापित करने की संस्तुति सर्वप्रथम किसने की थी? साइमन कमीशन ने की थी। सर्वप्रथम साइमन कमीशन ने की थी। अगला क्वेश्चन है, लोक लेखा समिति का अध्यक्ष किसके द्वारा मनोनीत किया जाता है? लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा मनोनीत किया जाता है। लोक लेखा समिति का अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा मनोनीत किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत धर्मनिरपेक्ष राज्य है, ये मुख्य रूप से किसमें दर्ज है? प्रस्तावना में बताया गया कि भारत धर्मनिरपेक्ष राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी केस में संविधान से संबंधित फैसला लेना हो तो किस कोर्ट में लिया जाएगा? केवल सुप्रीम कोर्ट में लिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संघ की कार्यकारी शक्ति निम्नलिखित में से किसके साथ हैं? तो भारतीय संघ की कार्यकारी शक्तियां राष्ट्रपति के हाथों में होती हैं, राष्ट्रपति के साथ होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य विधायिका में शुरू होने वाले धन विधेयक के लिए किसकी सहमति की आवश्यकता होती है? राज्यपाल की सहमति की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन है, श्री के संथानम समिति की सिफारिशों पर निम्नलिखित में से कौन सा आयोग बनाया गया था? तो श्री के संथानम समिति की सिफारिश पर कौन से आयोग का गठन किया गया था? केंद्रीय सतर्कता आयोग बनाया गया था श्री के संथानम समिति की सिफारिश पर। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रधानमंत्री को कौन नियुक्त करता है? भारत का राष्ट्रपति भारत के प्रधानमंत्री को नियुक्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के चुनाव में कौन भाग लेता है? लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा व राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? संसद सत्र शुरू होने पर लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक शुरू होती है। अगला क्वेश्चन, कौन सा अधिकार केवल राज्यसभा को प्राप्त है? नवीन अखिल भारतीय सेवाओं को शुरू करने का अनुमोदन करना ये केवल राज्यसभा को प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति की मृत्यु होने या इस्तीफा देने पर राष्ट्रपति के कार्यालय का कार्यभार का पालन उपराष्ट्रपति कब तक करेंगे? तो अधिकतम छः महीने की अवधि तक उपराष्ट्रपति कार्यवाहक राष्ट्रपति रह सकता है, अधिकतम छः महीने की अवधि तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा ने भारत के संविधान को कब स्वीकृत किया? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने भारत के संविधान को स्वीकृत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सशस्त्र सेनाओं का सुप्रीम कमांडर कौन होता है? भारत के सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर भारत का राष्ट्रपति होता है, भारत का राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिपरिषद किसके लिए उत्तरदायी होती है? केंद्रीय मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी है? तीस वर्ष है। राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु सीमा तीस वर्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंद यूनानी शासकों के संबंध में मुख्य जानकारी हमें किस स्रोत से मिलती है? सिक्कों से हमें मुख्य जानकारी मिलती है हिंद यूनानी शासकों के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक कालीन सर्वप्रमुख देवता कौन थे? इंद्र थे। ऋग्वैदिक कालीन सर्वप्रमुख देवता इंद्र थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कठोर चट्टानों के साथ साथ मुलायम चट्टानों के भी उपकरणों का निर्माण किस काल में होने लगा? मध्य पाषाण काल में कठोर चट्टानों के साथ साथ मुलायम चट्टानों के उपकरणों का उपयोग भी होने लगा था मध्य पाषाण काल में।
अगला क्वेश्चन, बैल और हल की सहायता से कृषि कार्य की शुरुआत किस काल में हुई थी? नवपाषाण काल में बैल और हल की सहायता से कृषि कार्य शुरू किए गए नवपाषाण काल में। अगला क्वेश्चन है, नवपाषाण काल के किस स्थल से पात्रों में रखकर सबों को दबाए जाने के अवशेष प्राप्त हुए हैं? आदि चलननु से प्राप्त हुए हैं, आदि चलननु से। अगला क्वेश्चन, समाधान की दाह संस्कार की प्रक्रिया किस कालखंड में शुरू हुई? मध्य पाषाण काल में शुरू हुई थी। समाधान के दाह संस्कार की प्रक्रिया मध्य पाषाण काल में शुरू हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमध्य सागरीय और एल्पीनी आर्मीनी लोगों ने भारतीयों को कौन सी भाषा दी है? द्रविड़ भाषाएं दिया है। भूमध्य सागरीय और एल्पीनी आर्मीनी लोगों ने भारतीयों को द्रविड़ भाषाएं दी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चावल के उत्पादन के साथ किस सैंधव पुरास्थल से प्राप्त हुए हैं? रंगपुर और लोथल से प्राप्त हुए हैं। चावल के उत्पादन के साक्ष्य रंगपुर और लोथल से प्राप्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, किस सैंधवपुरा स्थल से फर्श के निमित्त अलंकृत ईंटों का प्रयोग किया गया था? कालीबंगा में अलंकृत ईंटों का प्रयोग किया गया था, कालीबंगा में। अगला क्वेश्चन, शूद्र का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद के किस मंडल में मिलता है? दसम मंडल, दसवें मंडल में सर्वप्रथम शूद्र का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऋग्वेद के दूसरे मंडल से लेकर सातवें मंडल तक को क्या कहा जाता है? ऋग्वेद ऋग्वेद के दूसरे मंडल से लेकर सातवें मंडल को वंश मंडल कहा जाता है, वंश मंडल कहते हैं। अगला क्वेश्चन, आजीवन अविवाहित रहने वाली कन्याओं को वैदिक काल में क्या कहा जाता था? आजीवन अविवाहित रहने वाली कन्याओं को वैदिक काल में आमाज कहते थे, आमाज कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम किस उपनिषद में ब्रह्मचर्य, वानप्रस्थ एवं संन्यास चार शब्दों का वर्णन हुआ है? जाबाल उपनिषद में ब्रह्मचर्य, वानप्रस्थ और संन्यास इन चार शब्दों, चार आश्रमों का वर्णन हुआ है जाबाल उपनिषद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद में किस नदी के तट पर दास राग युद्ध लड़ा गया था? राबी नदी के तट पर दास राग युद्ध लड़ा गया था, राबी नदी के तट पर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस जैन ग्रंथ में महावीर की कठोर तपस्या एवं काया क्लेश का रोचक विवरण मिलता है? आचारांग सूत्र में महावीर की कठोर तपस्या और काया क्लेश का विवरण मिलता है आचारांग सूत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऋग्वेद के श्लोकों में किन तीर्थकरों के नामों का स्पष्ट उल्लेख हुआ है? ऋषभ और अरिष्टनेमी तीर्थकरों का उल्लेख हुआ है ऋग्वेद के श्लोकों में, ऋषभ और अरिष्टनेमी का। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध की सर्वाधिक मूर्तियों का निर्माण किस कला के अंतर्गत हुआ है? गंधार कला के अंतर्गत बुद्ध की सर्वाधिक मूर्तियों का निर्माण हुआ है, गंधार कला के अंतर्गत।
नेक्स्ट क्वेश्चन, संसारिक दुखों से मुक्ति हेतु बुद्ध ने किस मार्ग की बात कही है? अष्टांगिक मार्ग की बात कही है बुद्ध ने। संसारिक दुखों की मुक्ति हेतु बुद्ध ने अष्टांगिक मार्ग की बात कही है। अगला क्वेश्चन, रुहेलखंड तथा मध्य दोआब के क्षेत्र में कौन सा महाजनपद स्थित था? पंचाल महाजनपद था जो रुहेलखंड और मध्य दोआब के क्षेत्र में क्षेत्र में स्थित था। अगला क्वेश्चन, किस यूरोपीय विद्वान ने सेंड्रोकोट्स की पहचान चंद्रगुप्त मौर्य के रूप में की है? विलियम जोन्स ने सेंड्रोकोट्स की पहचान चंद्रगुप्त मौर्य के रूप में की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कितने समय रहा था? लगभग छह वर्ष तक मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में था और मेगस्थनीज ने इंडिका पुस्तक को लिखा है, जो कि इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है। इंडिका पुस्तक आपके एग्जाम में कई बार पूछी गई है, किसने लिखा है? मेगस्थनीज ने लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिंदुसार के लिए यूनानी स्रोतों में कौन सा नाम आया है? अमित्रोकोट्स नाम बिंदुसार के लिए प्रयोग किया गया है। यूनानी स्रोतों में अमित्रोकोट्स नाम बिंदुसार के लिए प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक के शिलालेखों में उल्लिखित ताम्रपर्णी किस देश के लिए प्रयुक्त हुआ है? ताम्रपर्णी श्रीलंका के लिए प्रयोग हुआ है। ताम्रपर्णी का प्रयोग श्रीलंका देश के लिए हुआ है और ये अशोक के शिलालेखों में उल्लिखित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक के किन शिलालेखों में खरोष्ठी लिपि का प्रयोग हुआ है? मानसेहरा और शाहबाजगढ़ी के शिलालेखों में खरोष्ठी लिपि का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो पतवारों वाले जहाज का चित्र किस शासक के सिक्कों पर मिलता है? यज्ञ श्री सतकर्णी के सिक्कों पर दो पतवारों वाले जहाजों का चित्र मिलता है। अगला क्वेश्चन है, कलिंग के चेदी वंश का सर्वाधिक प्रतापी शासक कौन था? खारबेल था। कलिंग के चेदी वंश का सर्वाधिक प्रतापी शासक खारबेल था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कला की किस शैली को ग्रीक बौद्ध शैली की संज्ञा दी जाती है? गंधार शैली को ग्रीक बौद्ध शैली की संज्ञा दी जाती है, गंधार शैली को। अगला क्वेश्चन, नक्षत्रों को देखकर भविष्य बताने की कला भारतीयों ने किनसे सीखी है? यूनानियों ने यूनानियों से सीखी है। भारतीयों ने यूनानियों से सीखी है नक्षत्र देखकर भविष्य बताने की कला यूनानियों से भारत ने सीखी है। अगला क्वेश्चन, संगम साहित्य में बेतची शब्द का प्रयोग किस अर्थ में हुआ है? गोहरण के रूप में हुआ है। संगम साहित्य में बेतची शब्द का प्रयोग गोहरण के रूप में हुआ है। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में स्थित एरण अभिलेख का संबंध किस शासक से है? समुद्रगुप्त से है। एरण अभिलेख का संबंध समुद्रगुप्त से है और ये मध्य प्रदेश में है। अगला क्वेश्चन, हर्षवर्धन और चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय के बीच किस वर्ष युद्ध हुआ था? 634 ईस्वी में हर्षवर्धन और चालुक्य शासन पुलकेशिन द्वितीय के बीच युद्ध हुआ था 634 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक संवत का प्रारंभ किसने किया था? कनिष्क ने किया था। शक संवत का प्रारंभ कनिष्क ने किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, चीन से व्यापारिक संबंध बनाने के लिए किस चोल शासक ने अपने दूत मंडल भेजे थे? राजराज प्रथम ने अपने दूत मंडल भेजे थे। चीन से व्यापारिक संबंध बनाने के लिए राजराज प्रथम ने अपने दूत मंडल भेजे थे। अगला क्वेश्चन है, पल्लव वंश के किस शासक ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की है? धर्मपाल प्रथम ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की है, धर्मपाल प्रथम ने। अगला क्वेश्चन, मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में अरबों का सिंध पर आक्रमण कब हुआ? 1712 ईस्वी में अरबों ने सिंध पर आक्रमण किया था और मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में किया था। अगला क्वेश्चन, अलबरूनी ने किस ग्रंथ की रचना की है? किताबुल हिंद की रचना की है अलबरूनी ने, किताबुल हिंद की, हिंद की रचना की है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किताबुल हिंद आपके एग्जाम में कई बार पूछी गई है किताब और इसे अलबरूनी ने लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद गौरी ने भारत पर अपना अंतिम अभियान किसके विरुद्ध किया था? मोहम्मद गौरी ने अपना अंतिम अभियान भारत में खोखर के विरुद्ध किया था, खोखरों के विरुद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत की सीमा का सर्वाधिक विस्तार किस सुल्तान के समय हुआ था? मोहम्मद बिन तुगलक के समय दिल्ली सल्तनत की सीमा का सर्वाधिक विस्तार हुआ था। अगला क्वेश्चन, तारीखे फिरोज शाही की रचना किसने की है? तारीखे फिरोज शाही की रचना जियाउद्दीन बर्नी ने की है। जियाउद्दीन बर्नी ने तारीखे फिरोज शाही की रचना की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संदर्भ में अबुल फजल सूफी मत के कितने सिलसिलों की सूचना देता है? चौदह सिलसिलों की सूचना देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति को दार्शनिक आधार देने वाले प्रथम आचार्य कौन थे? रामानुज थे। भक्ति को दार्शनिक आधार देने वाले प्रथम आचार्य रामानुज थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, विशिष्टाद्वैत संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? रामानुजाचार्य ने विशिष्टाद्वैत संप्रदाय की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, रामायण का बांग्ला रूपांतर किसने किया था? कीर्तिवास ने किया था। रामायण का बांग्ला रूपांतर कीर्तिवास ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबर ने अपनी आत्मकथा तुझ के बाबरी किस भाषा में लिखी थी? तुर्की भाषा में लिखी है। बाबर ने अपनी आत्मकथा तुझ के बाबरी तुर्की भाषा में लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1601 ईस्वी में किस दक्षिण भारतीय राज्य का मुगल राज्य में विलय किया गया? खानदेश का मुगल साम्राज्य में विलय किया गया था, खानदेश का। अगला क्वेश्चन, मुगल काल में वास्तविक कृषि उत्पाद या फसल में राज्य के अंश को क्या कहा जाता था? माल या खराज कहा जाता था। अगला क्वेश्चन, शिवाजी का राज्य कितने प्रांतों में विभक्त था? कुल चार प्रांतों में शिवाजी का राज्य विभक्त था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस पेशवा के समय मराठा संघ की समस्त शक्ति पेशवा के हाथों में आ गई थी? बाजीराव प्रथम के समय मराठा संघ की समस्त शक्ति पेशवा के हाथों में आ गई थी। अगला क्वेश्चन, इलाहाबाद की संधि किन के बीच हुई थी? अंग्रेज और शाह आलम द्वितीय के बीच हुई थी। अंग्रेज और शाह आलम द्वितीय के बीच इलाहाबाद की संधि हुई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने कहां पर अपनी राजधानी बनाई थी? लाहौर को कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी राजधानी बनाया था, लाहौर को। नेक्स्ट क्वेश्चन, इल्तुतमिश के किस प्रतिद्वंदी ने सिंधु में डूबकर अपनी आत्महत्या कर ली थी? नसीरुद्दीन कुबाचा ने अपनी आत्महत्या सिंधु में डूबकर कर ली थी। अगला क्वेश्चन है, मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा कौन था? बाजीराव था। मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा बाजीराव था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पुर्तगाली राज्य की स्थापना का श्रेय किस वायसराय को दिया जाता है? फ्रांसिस्को डी अल्बुकर्क को भारत में पुर्तगाली राज्य की स्थापना का श्रेय दिया जाता है, फ्रांसिस्को डी अल्बुकर्क को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल में चंद्रनगर नामक प्रसिद्ध फैक्ट्री की स्थापना किस यूरोपीय शक्ति ने की थी? फ्रांसीसियों ने की थी। चंद्रनगर नामक फैक्ट्री की स्थापना फ्रांसीसियों ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बक्सर के युद्ध की समाप्ति किस संधि से हुई थी? इलाहाबाद की संधि से बक्सर के युद्ध की समाप्ति हुई थी। और बक्सर का युद्ध मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों आपके लिए। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में लड़ा गया था, सत्रह सौ चौंसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस क्षेत्र में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की? सूरत में सबसे पहली बार ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी सूरत में। अगला क्वेश्चन, मुर्शिदाबाद कब तक बंगाल की राजधानी के रूप में स्थापित रहा? सत्रह सौ तिहत्तर तक मुर्शिदाबाद भारत के बंगाल की राजधानी के रूप में स्थापित रहा सत्रह सौ तिहत्तर तक। अगला क्वेश्चन, सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हैदर अली के विरुद्ध पहला आक्रमण किसने किया था? पेशवा माधवराव ने हैदर अली के विरुद्ध पहला आक्रमण किया था सत्रह सौ चौंसठ में पेशवा माधवराव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध की समाप्ति किस संधि से हुई थी? मंगलोर की संधि से द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध की समाप्ति हुई थी। अगला क्वेश्चन, बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त का सूत्रपात किस गवर्नर जनरल ने किया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। अगला क्वेश्चन है, बंबई में रैयतवारी बंदोबस्त की व्यवस्था किसके द्वारा की गई? एल्फिंस्टन के द्वारा की गई थी। बंबई में रैयतवारी बंदोबस्त की व्यवस्था एल्फिंस्टन के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन, महलवारी व्यवस्था का सूत्रपात किसने किया था? हाल्ट मैकेंजी ने किया था। हाल्ट मैकेंजी ने महलवारी व्यवस्था का सूत्रपात किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध की समाप्ति किस वायसराय के शासनकाल में हुई थी? लॉर्ड रिपन के शासनकाल में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद कंपनी के किस अधिकारी ने किया था? विल्किंस ने किया था। कंपनी के विल्किंस ने भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था। अगला क्वेश्चन है, सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना किसने की थी? जोनाथन डंकन ने। जोनाथन डंकन ने सत्रह सौ इक्यानवे में बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना की थी जोनाथन डंकन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंटर कमीशन के, के गठन के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड रिपन था। हंटर कमीशन के गठन के समय भारत का वायसराय लॉर्ड रिपन था।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय सिविल सेवा में प्रथम भारतीय के रूप में चयनित होने का गौरव किससे प्राप्त है? सत्येंद्र नाथ टैगोर हैं जो भारतीय सिविल सेवा में पहली बार चयन हुए थे, सत्येंद्र नाथ टैगोर हैं। अगला क्वेश्चन है, All India People's Congress Conference का गठन किस वर्ष हुआ था? 1927 में हुआ था। ऑल इंडिया पीपल्स कॉन्फ्रेंस का गठन 1927 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1935 ईस्वी में भारत शासन अधिनियम के तहत संघीय मंडल में देसी रियासतों के लिए कितनी सीटें आरक्षित की गई? एक तिहाई भाग सीट आरक्षित की गई थी। एक तिहाई भाग सीटें आरक्षित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, किस वायसराय के शासनकाल में भारतीय शासन अधिनियम 1909 पारित हुआ था? लॉर्ड मिंटो द्वितीय के शासनकाल में भारत शासन अधिनियम 1909 पारित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वायसराय की हत्या उनके कार्यकाल में भारत में की गई? लॉर्ड मेयो की हत्या की गई थी। भारत में लॉर्ड मेयो की हत्या की गई थी। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ पचासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम सम्मेलन में अध्यक्ष किसे बनाया गया था? ए ओ ह्यूम को बनाया गया था। प्रथम सम्मेलन में अध्यक्ष ए ओ ह्यूम को बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है, इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना लंदन में किसने की थी? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने की थी। इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना लंदन में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? सहजानंद सरस्वती थे। अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष सहजानंद सरस्वती थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन धर्म का संस्कृत में लिखा महत्वपूर्ण ग्रंथ कौन सा है? कल्पसूत्र है। जैन धर्म का संस्कृत में लिखा महत्वपूर्ण ग्रंथ कल्पसूत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कन्नौज वंश का अंतिम शासक कौन था? सुशर्मा था। सुशर्मा कन्नौज वंश का अंतिम शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर ने इबादत खाना की स्थापना कहां पर की थी? फतेहपुर सीकरी में अकबर ने इबादत खाना की स्थापना की थी, फतेहपुर सीकरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद साहब के कृतियों के संकलन का क्या नाम है? हदीस नाम है। मोहम्मद साहब के कृतियों का संकलन का नाम हदीस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड एमहर्स्ट था। प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड एमहर्स्ट था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्कों की ढलाई सर्वाधिक किसके शासनकाल में हुई थी? औरंगजेब के शासनकाल में सिक्कों की सर्वाधिक ढलाई हुई थी। अगला क्वेश्चन है, गजनी साम्राज्य का संस्थापक कौन था? अल्पतगीन था। गजनी साम्राज्य का संस्थापक अल्पतगीन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलाम वंश की स्थापना किसने की थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। मोहम्मद गोरी का गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी? जलालुद्दीन खिलजी ने खिलजी वंश की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, सैयद वंश का संस्थापक कौन था? खिज्र खां था। सैयद वंश का संस्थापक खिज्र खां था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोदी वंश का संस्थापक कौन था? बहलोल लोदी था। लोदी वंश का संस्थापक बहलोल लोदी था।
अगला क्वेश्चन, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की? हरिहर और बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 ईस्वी में की थी। 1336 में हरिहर और बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहमनी राज की स्थापना किसने की थी? हसन गंगू ने बहमनी राज की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, मुगल वंश का संस्थापक कौन था? बाबर था मुगल वंश का संस्थापक। इसने इब्राहिम लोदी को हराकर बाब, बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराकर मुगल वंश की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य साम्राज्य का संस्थापक कौन था? शेरशाह सूरी सूर्य साम्राज्य का संस्थापक था शेरशाह सूरी। अगला क्वेश्चन है, मराठा साम्राज्य का संस्थापक कौन थे? शिवाजी थे। सम्राट शिवाजी मराठा साम्राज्य के संस्थापक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरुण स्त्री सभा का स्थापना कहां पर की गई थी? कलकत्ता में की गई थी। तरुण स्त्री सभा की स्थापना कोलकाता में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया था? तांबा धातु का सर्वप्रथम मनुष्य ने प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का भूगोल नामक पुस्तक किसने लिखी है? टालमी ने लिखी है। भारत का भूगोल नामक पुस्तक को टालमी ने लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस को सर्वप्रथम नेताजी किसने कहा था? एडोल्फ हिटलर ने सर्वप्रथम सुभाष चंद्र बोस को नेताजी कहा था। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को अधनंगा फकीर किसने कहा था? विंस्टन चर्चिल ने विंस्टन चर्चिल ने महात्मा गांधी को सर्वप्रथम अधनंगा फकीर कहा था। अगला क्वेश्चन है, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस आंदोलन के बाद प्रदान की गई थी? बारदोली सत्याग्रह के बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी गई थी। अगला क्वेश्चन है, जय हिंद का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने जय हिंद का नारा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, तंबाकू का पौधा किनके द्वारा भारत लाया गया? पुर्तगालियों के द्वारा भारत लाया गया था तंबाकू का पौधा, पुर्तगाली भारत लाए थे। अगला क्वेश्चन है, खनिजों का अजायब घर किस राज्य को कहा जाता है? खनिजों का अजायब घर किस राज्य को कहा जाता है? राजस्थान को कहा जाता है। खनिजों का अजायब घर राजस्थान को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रेनाइट, डोलेराइट और बेसाल्ट किस प्रकार की चट्टान के उदाहरण हैं? आग्नेय चट्टानों के उदाहरण हैं। अगला क्वेश्चन है, किस पर्वत को सह्याद्री कहा जाता है? पश्चिमी घाट पर्वत को सह्याद्री कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेघ गर्जन, बिजली की चमक, आंधी, तूफान, वर्षा, हिमपात आदि मौसमी घटनाएं वायुमंडल की किस परत में घटित होती हैं? क्षोभ मंडल में घटित होती हैं। ये घटनाएं क्षोभ मंडल में होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर ऊर्जा के पृथ्वी तक पहुंचने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? आतपन कहा जाता है। सौर ऊर्जा को, सौर ऊर्जा के पृथ्वी तक पहुंचने की प्रक्रिया को आतपन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर भारत में चक्रवर्ती वर्षा जाड़े में होती है, ये चक्रवात किस सागर से यहाँ पर पहुंचते हैं? भूमध्य सागर से पहुंचते हैं, भूमध्य सागर से।
अगला क्वेश्चन, येलो स्टोन पार्क का जेंट नामक गीजर विश्व में सबसे ऊंचा जल फेंकता है, ये कहाँ पर स्थित है? उत्तरी अमेरिका में स्थित है, उत्तरी अमेरिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिणी ग्रीनलैंड और पूर्वी कनाडा के तट किस ठंडी जलधारा के प्रभाव क्षेत्र में आते हैं? लेब्राडोर जलधारा के प्रभाव क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन है, जिस तापमान पर वायु संतृप्त होती है उसे क्या कहा जाता है? ओसांक कहा जाता है। जिस तापमान पर वायु संतृप्त होती है उसे वसांक कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति ऑस्ट्रेलिया के पूर्व प्रशांत महासागर में है, इस प्रवाल भित्ति का क्या नाम है? ग्रेट बैरियर रीफ है। ये विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है ग्रेट बैरियर रीफ, जो कि ऑस्ट्रेलिया में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नर्मदा, ताप्ती, टेम्स आदि कई नदियां डेल्टा न बनाकर क्या बनाती हैं? अवरुद्ध नदमुख बनाती हैं, अवरुद्ध नदमुख बनाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के किन तीन देशों को बेनेलक्स कहा जाता है? बेल्जियम, नीदरलैंड और लक्जमबर्ग को बेनेलक्स कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, वो नियम जिसके अनुसार किसी भी गतिशील वस्तु का धरातल पर पृथ्वी के घूर्णन के कारण एक निश्चित दिशा में विचलन हो जाता है, क्या कहलाता है? फेरल नियम है, वो फेरल नियम है। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का कौन सा देश है? भारत सातवां देश है क्षेत्रफल की दृष्टि से, भारत सातवां देश है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा देश रूस है, विश्व का सबसे बड़ा देश रूस है क्षेत्रफल की दृष्टि से। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे ऊंचा पठार तिब्बत का पठार किस प्रकार का पठार है? अंतरा पर्वतीय पठार है, तिब्बत का पठार अंतरा पर्वतीय पठार है। अगला क्वेश्चन है, अरावली, सतपुड़ा, नीलगिरी, विंध्याचल आदि किस प्रकार की पर्वतें हैं? अविशिष्ट पर्वतें हैं, अविशिष्ट पर्वतें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थल वनस्पति संरक्षण के लिए वनस्पतिक उद्यान संरक्षण की कौन सी पद्धति है? बाह्य स्थान संरक्षण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के कितने प्रतिशत क्षेत्र पर स्थल मंडल का विस्तार पाया जाता है? उनतीस परसेंट क्षेत्र पर स्थल मंडल का विस्तार पाया जाता है, उनतीस परसेंट क्षेत्र पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के सबसे बड़े हिमनद का नाम क्या है? वियर्ड मोर हिमनद, जो कि अंटार्कटिका में है, ये विश्व का सबसे बड़ा हिमनद है। अगला क्वेश्चन, जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा अमावस्या व पूर्णिमा के समय एक सीधी रेखा में होते हैं तो सम्मिलित आकर्षण बल के फलस्वरूप क्या आता है? उच्च ज्वार आते हैं। अगला क्वेश्चन है, रेगिस्तानी भागों में पर्वतों से घिरी बेसिन को क्या कहा जाता है? बालसन कहा जाता है। पर्वतों से घिरी बेसिन को बालसन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सागरीय जल में किस प्रकार का नमक सबसे अधिक सतहत्तर पॉइंट आठ परसेंट पाया जाता है? सोडियम क्लोराइड पाया जाता है सागरीय जल में। अगला क्वेश्चन, कैंटरबरी घास के मैदान कहाँ पर अवस्थित हैं? न्यूजीलैंड में है कैंटरबरी घास के मैदान, न्यूजीलैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खड़िया मिट्टी, सेल खड़ी नमक, नमक की चट्टान, गोलास आदि किस प्रकार की चट्टानों के उदाहरण हैं? अवसादी चट्टानों के उदाहरण हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एटना और स्ट्राम्बोली किस प्रकार के ज्वालामुखी हैं? सक्रिय ज्वालामुखी हैं। एटना और स्ट्राम्बोली सक्रिय ज्वालामुखी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के कुल अदरक उत्पादन का 60% उत्पादन किस भारतीय राज्य में होता है? केरल में होता है। 60% अदरक का उत्पादन केरला में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुग्ध उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? भारत का प्रथम स्थान है दुग्ध उत्पादन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में मुख्यतः कौन सी प्रजाति पाई जाती है? निग्रिटो प्रजाति है जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, प्रायद्वीपीय भारत की एक प्रमुख नदी गोदावरी का उद्गम स्थल कहाँ है? त्र्यंबकम नासिक, नासिक में है। त्र्यंबकम नासिक में गोदावरी का उद्गम स्थल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इरमिंगर धारा एक गर्म जलधारा है, ये किस महासागर से संबंधित है? आंध्र महासागर से संबंधित है इरमिंगर जलधारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कनाडा का जलप्रपात टाकाकाडा किस नदी पर है? टाकाकाडा जलप्रपात योहो नदी पर है, योहो नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोल्गा नदी कहां पर गिरती है? कैस्पियन सागर में गिरती है बोल्गा नदी। अगला क्वेश्चन है, सिंगता, सिंगतालुड सिंचाई परियोजना किस राज्य में है? सिंगतालुड सिंचाई परियोजना कर्नाटक राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा नारियल उत्पादक देश कौन सा है? भारत है, जहां पर सबसे ज्यादा नारियल का उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिसिसिपी नदी किस प्रकार का डेल्टा बनाती है? पंजाकार डेल्टा बनाती है मिसिसिपी नदी, पंजाकार डेल्टा बनाती है। अगला क्वेश्चन, क्रेटेशियस तथा पूर्व टर्सियस काल में होने वाले ज्वालामुखी विस्फोट से निकले बेसिक लावा से किस पठार की उत्पत्ति हुई थी? दक्कन के पठार की उत्पत्ति हुई थी, दक्कन के पठार की उत्पत्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि मैदान के ऊंचे भाग को बांगर कहा जाता है तो नीचे के भाग को क्या कहा जाता है? नीचे के भाग को खादर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, कपास के उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? काली मिट्टी सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी होती है कपास के उत्पादन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी के आने पर कौन सी स्थिति निर्मित होती है? जब चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी आ जाती है तब चंद्र ग्रहण लगता है। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का पर्यटन स्थल पंचमढ़ी किस पर्वतमाला पर स्थित है? पंचमढ़ी सतपुड़ा पर्वतमाला पर स्थित है, सतपुड़ा पर्वतमाला पर। अगला क्वेश्चन, किस वन में मुख्य रूप से स्प्रूस, फर व चीड़ पाए जाते हैं? टैगा वनों में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? ओडिशा में है चिल्का झील। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिम बंगाल में गंगा डेल्टा पर मिलने वाली डेल्टाई झीलों को क्या कहा जाता है? बील्स कहा जाता है। डेल्टाई झीलों को बील्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश में एन्नोर के पास गोदावरी एवं कृष्णा के डेल्टा क्षेत्र के बीच कौन सी झील बनी हुई है? केलूरू झील बनी है, केलूरू झील बनी है आंध्र प्रदेश में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिब्बत प्रदेश में स्थित मानसरोवर झील का क्षेत्रफल कितना है? 520 वर्ग किलोमीटर है। मानसरोवर झील का क्षेत्रफल 520 वर्ग किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मानक समय आईएसटी कितने डिग्री पूर्व देशांतर के आधार पर निश्चित किया जाता है? साढ़े बाईस डिग्री, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर पर निश्चित किया जाता है, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंजाब में शीत ऋतु में चक्रवातों से भी कुछ वर्षा होती है, उसे क्या कहा जाता है? महावट कहा जाता है उसे। अगला क्वेश्चन, रबी की फसलें अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं, इसकी कटाई कब की जाती है? फरवरी मार्च में की जाती है। रबी की फसलें अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं और कटाई फरवरी मार्च में की जाती है। अगला क्वेश्चन, कश्मीर के डल झील, कुमाऊं हिमालय की भीमताल और नैनीताल झीलें किस प्रकार की झीलें हैं? हिमानीकृत झीलें हैं, हिमानीकृत झीलें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, खनिज संसाधन की दृष्टि से झारखंड भारत में किस स्थान पर है? प्रथम स्थान पर है झारखंड, भारत में प्रथम स्थान पर है खनिज संसाधन की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन है, केवलादेव धाना राष्ट्रीय अभ्यारण्य में कौन सा आप्रवासी पक्षी विश्वव्यापी आकर्षण का केंद्र है? साइबेरियन क्रेन पक्षी है, साइबेरियन क्रेन पक्षी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का प्रसिद्ध हुंडरू जलप्रपात कहाँ और किस नदी पर स्थित है? रांची में स्वर्णरेखा नदी पर है, रांची में स्वर्णरेखा नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोजिला दर्रा श्रीनगर से किस मार्ग को जोड़ता है? लेह मार्ग को जोड़ता है जोजिला दर्रा, श्रीनगर से लेह मार्ग को जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौरमंडल में मौजूद किन दो ग्रहों का एक भी उपग्रह नहीं है? बुध और शुक्र के एक भी उपग्रह नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चने का उत्पादन सबसे अधिक किस राज्य में होता है? मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा चने का उत्पादन होता है। अगला क्वेश्चन, हेमवती स्वर्णवती किस नदी की सहायक नदियां हैं? कावेरी की सहायक नदियां हैं। हेमवती स्वर्णवती कावेरी की सहायक नदियां हैं। अगला क्वेश्चन है, किस वृक्ष को पर्णपाती वनों का राजा कहा जाता है? साल वृक्ष को पर्णपाती वनों का राजा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरौनी का तेल शोधक कारखाना किस देश के सहयोग से बनाया गया था? रूस यानी कि पूर्व सोवियत संघ के सहयोग से बरौनी का तेल शोधक कारखाना लगाया गया था। अगला क्वेश्चन, अम्ल वर्षा होने के लिए सर्वप्रमुख पर्यावरणीय प्रदूषक कौन सा है? सल्फर डाइऑक्साइड है। अम्ल वर्षा कराने के लिए सर्वप्रमुख पर्यावरणीय प्रदूषक सल्फर डाइऑक्साइड होता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर होती है? मासिनराम में सर्वाधिक वर्षा होती है भारत में, और ये मासिनराम मेघालय में है। मासिनराम कहाँ पर है? मेघालय में है। मेघालय के चेरापूंजी में मासिनराम है।
अगला क्वेश्चन, अंतःसागरीय भूकंपों द्वारा उत्पन्न लहरों को क्या कहा जाता है? सुनामी कहा जाता है। अंतःसागरीय भूकंपी भूकंपों द्वारा उत्पन्न लहरों को सुनामी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आटाकामा मरुस्थल किन दो देशों में फैला हुआ है? पेरू व चिली में फैला हुआ है। आटाकामा मरुस्थल पेरू व चिली में फैला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की झीलों में सबसे बड़ी झील कैस्पियन सागर किस प्रकार की पानी की झील है? खारे पानी की झील है कैस्पियन सागर, खारे पानी की झील है और ये विश्व की सबसे बड़ी झील है। अगला क्वेश्चन, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी किस द्वीप पर स्थित है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर स्थित है, जो कि एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन तारा घूर्णन के दौरान रेडियो तरंगे उत्सर्जित करता है, उन तरंगों को क्या कहते हैं? उन तरंगों को पल्सार कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतलज नदी पर नापता झाकड़ी परियोजना किस राज्य में अवस्थित है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन, कनाडा में स्थित टाका काऊ जलप्रपात किस नदी पर है? योहो नदी पर है। टाका काऊ जलप्रपात योहो नदी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रायद्वीपीय भारत की एक प्रमुख नदी गोदावरी का उद्गम स्थल कहाँ है? त्र्यंबकम नासिक के नासिक में है। त्र्यंबकम नासिक में गोदावरी का उद्गम स्थल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सर्वाधिक 330% लवणता वाली झील कौन सी है? वान झील है। 330% लवणता वाली झील वान झील है। अगला क्वेश्चन है, प्रेयरी और स्टेपी प्रदेशों में सबसे अधिक क्या उप, उपजाया जाता है? गेहूं उपजाया जाता है सबसे अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधी रात्रि के सूरज का देश यानी कि लैंड ऑफ नाइट सन किसे कहा जाता है? नॉर्वे को कहा जाता है। आधी रात्रि के सूरज का देश नॉर्वे को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोरान भारत का एक प्रसिद्ध तेल क्षेत्र है, ये कहाँ पर है? असम में है। मोरान असम में है, जो कि भारत का प्रसिद्ध तेल क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमेरिका रोबस्टा और लेबेरिका किस फसल की किस्में हैं? कहवा की फसल की किस्में हैं, कहवा की, कॉफी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में चुकंदर की चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? चुकंदर की चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? रूस है, जहां पर चुकंदर की चीनी का सबसे अधिक उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टोन्स्क किस प्राकृतिक प्रदेश में पड़ता है? टैगा में पड़ता है टोन्स्क। नेक्स्ट क्वेश्चन, गेहूं की खेती के लिए कौन सी जलवायु सबसे उपयुक्त होती है? समशीतोष्ण जलवायु गेहूं की खेती के लिए सबसे उपयुक्त होती है। अगला क्वेश्चन, चीन का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? चीन के शंघाई शहर को चीन का मैनचेस्टर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, सोमपेन एक पिछड़ी प्रजाति है, इसका निवास स्थान कहाँ पर है? ग्रेट निकोबार में है। सोमपेन प्रजाति का निवास ग्रेट निकोबार में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से जाना जाता है? सांगपो के नाम से जाना जाता है। तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को सांगपो कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन है, चावल के उत्पादन में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? भारत का दूसरा स्थान है चावल के उत्पादन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का जावड़ क्षेत्र किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? चांदी के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक सिंचाई किस स्रोत से होती है? नलकूप और कुओं के द्वारा भारत में सर्वाधिक सिंचाई होती है। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में किस मिट्टी का विस्तार सर्वाधिक है? काली मिट्टी का विस्तार सर्वाधिक है महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेज वायु द्वारा मिट्टी की ऊपरी परत को उड़ाकर ले जाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? परतदार अपवर्तन कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार की वनस्पति ग्रीष्म ऋतु के आरंभ में अपनी पत्तियां गिरा देती हैं? उष्णकटिबंधीय पर्णपाती अथवा मानसूनी वन ग्रीष्म ऋतु के आरंभ में अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस पेड़ से तारपीन का तेल एवं रेंजिन प्राप्त किया जाता है? चीड़ के पेड़ से तारपीन का तेल और रेंजिन प्राप्त किया जाता है चीड़ के पेड़ से। अगला क्वेश्चन, भाखड़ा नंगल परियोजना से लाभान्वित राज्य कौन कौन से हैं? पंजाब, हरियाणा और राजस्थान है जिन्हें भाखड़ा नंगल परियोजना से लाभ होता है, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक नलकूपों की संख्या किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक नलकूप हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सर्वाधिक खनिज तेल कहां से प्राप्त किया जाता है? बॉम्बे हाई से सर्वाधिक खनिज तेल प्राप्त किया जाता है भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट किस देश में स्थित है? तो माउंट एवरेस्ट कहां पर है? आप सभी को पता होगा, नेपाल में है mount Everest. Next question, Bharat की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? ब्रह्मपुत्र नदी भारत की सबसे चौड़ी नदी है। अगला क्वेश्चन है, प्रायद्वीप भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? गोदावरी है। प्रायद्वीप भारत की सबसे बड़ी नदी गोदावरी नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? केटू, जिसे गॉडविन ऑस्टिन भी कहते हैं, ये भारत की सबसे ऊंची चोटी है और इसकी ऊंचाई है 8611 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है? इंदिरा काल, जो कि जम्मू कश्मीर नहीं लद्दाख में है, लद्दाख में है इंदिरा काल, ये भारत का सबसे उत्तरी बिंदु है इंदिरा काल। अगला क्वेश्चन, कौन सा देश पहले श्याम के नाम से भी जाना जाता था? थाईलैंड देश है जिसे पहले श्याम के नाम से जाना जाता था। अगला क्वेश्चन, भारत के रत्न एवं आभूषण का सबसे बड़ा आयातक देश कौन सा है? अमीर अमेरिका है जो रत्न और आभूषण का सबसे बड़ा आयात करता है भारत में, अमेरिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया में सबसे लंबा दिन कब होता है? 22 दिसंबर को होता है। ऑस्ट्रेलिया में सबसे लंबा दिन 22 दिसंबर को होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकांश मौसम संबंधित घटनाएं वायुमंडल के किस भाग में होती हैं? क्षोभ मंडल में होती हैं। अधिकांश मौसम संबंधी घटनाएं क्षोभ मंडल में होती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के मानचित्र के सबसे पहले निर्माणकर्ता कौन थे? अनेक्सीमेंडर थे। विश्व के मानचित्र के सबसे पहले निर्माणकर्ता अनेक्सीमेंडर थे। अगला क्वेश्चन है, विश्व का प्रसिद्ध डोनबास कोयला क्षेत्र किस देश में है? यूक्रेन में है। डोनबास कोयला क्षेत्र यूक्रेन देश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल का कौन सा मंडल रेडियो तरंगों का परावर्तित परावर्तित करता है? आयन मंडल है जो रेडियो तरंगों को परावर्तित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडिया विजन 2020 में वयस्क पुरुष साक्षरता लक्ष्य कितने प्रतिशत निर्धारित किया गया था? छियानवे परसेंट निर्धारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन है, प्रोफेसर पीसी महालनोबिस के मॉडल पर कौन सी पंचवर्षीय योजना चलाई गई? द्वितीय पंचवर्षीय योजना थी जो प्रोफेसर पीसी महालनोबिस के मॉडल पर चलाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में लोहा इस्पात उद्योग की स्थापना सर्वप्रथम कहाँ की गई? कुल्टी पश्चिम बंगाल में 1870 में पहले लोहा इस्पात उद्योग की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय मानक ब्यूरो की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय मानक ब्यूरो की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, व्यय कर किस प्रकार का कर है? प्रत्यक्ष कर होता है व्यय कर। Next question, Indian security press कहां पर स्थित है? नासिक महाराष्ट्र में है। Indian security press Nashik Maharashtra में है। अगला क्वेश्चन है, पहला भारतीय बैंक कौन सा है? अवध कमर्शियल बैंक, ये भारत का पहला भारतीय बैंक है। अगला क्वेश्चन, सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय निर्यात आयात बैंक की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ बयासी को भारतीय निर्यात आयात बैंक की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का प्रथम बजट कब पारित किया गया? 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र भारत का प्रथम बजट पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजा चेलिया समिति किससे संबंधित है? कर सुधार से संबंधित है। राजा चेलिया समिति कर सुधार से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन कहां पर होता है? मध्य प्रदेश राज्य में सोयाबीन का सबसे अधिक उत्पादन होता है। अगला क्वेश्चन, भारत में कार्यरत बीएनपी परिवास बैंक किस देश का है? फ्रांस का है। बीएनपी परिवास बैंक फ्रांस देश का है। अगला क्वेश्चन है, भारत में गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया? पांचवीं पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था, पांचवीं पंचवर्षीय योजना में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीस हजार मेगावाट विद्युत उत्पादन संबंधित जवाहरलाल नेहरू मिशन कब तक के लिए लक्षित था? 2020 तक लक्षित था। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहां पर स्थित है? हैदराबाद में है। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान हैदराबाद शहर में है।
अगला क्वेश्चन है, 20 वर्षों के बाद आरबीआई द्वारा एक हजार रुपये का नोट कब जारी किया गया? 9 अक्टूबर 2000 को एक हजार रुपये का नोट जारी किया गया। अगला क्वेश्चन, साख मुद्रा को क्या कहा जाता है? ऐच्छिक मुद्रा कहा जाता है साख मुद्रा को। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वस्तु के वास्तविक मूल्य की बजाय मौद्रिक मूल्य से प्रतिक्रिया व्यक्त करने को क्या कहा जाता है? मुद्रा भ्रम कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक नगरीकरण कहां पर हुआ है? गोवा में सबसे अधिक नगरीकरण हुआ है। भारत के गोवा राज्य में सबसे अधिक नगरीकरण हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्वेत क्रांति के सूत्रधार कौन है? डॉक्टर वर्गीस कुरियन श्वेत क्रांति के सूत्रधार हैं, डॉक्टर वर्गीस कुरियन। अगला क्वेश्चन है, योजना आयोग का गठन कब किया गया? 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोबिन कर किन मदों पर लगाया जाता है? रोबिन कर किन मंदों पर लगाया जाता है? मुद्रा के लेन देन पर रोबिन कर लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य समाजवादी समाज की स्थापना करना था? तो किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य समाजवादी समाज की स्थापना करना था? द्वितीय पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योजना का अंतिम अनुमोदन किसके द्वारा होता है? राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा होता है। योजना का अंतिम अनुमोदन राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई आर्थिक सुधार की रूपरेखा सर्वप्रथम किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में बनवाई एवं शुरू की गई? राजीव गांधी के कार्यकाल में सर्वप्रथम बनाई और शुरू की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय पूंजी बाजार को विनियमित करने की वैधानिक शक्तियां किसके पास हैं? भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी के पास हैं, सेबी के पास हैं। अगला क्वेश्चन, कौन सा राज्य चावल के उत्पादन में अग्रणी है? पश्चिम बंगाल राज्य जहां पर चावल का सर्वाधिक उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आबिद हुसैन समिति का संबंध किससे है? लघु उद्योगों के सुधार से है। आबिद हुसैन समिति का संबंध लघु उद्योगों में सुधार से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक दूध उत्पादक राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक दूध का उत्पादन होता है क्योंकि उत्तर प्रदेश में पशुओं की संख्या ज्यादा है। अगला क्वेश्चन, फिलिप्स वक्र किस गणना से संबंधित है? मुद्रा स्फीति और बेरोजगारी की गणना से संबंधित है फिलिप्स वक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीली क्रांति का संबंध किससे है? मत्स्य उत्पादन से है नीली क्रांति का संबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी स्कीम कब प्रारंभ की गई? राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी स्कीम 2 फरवरी 2006 को प्रारंभ की गई। अगला क्वेश्चन, योजना आयोग का गठन किस समिति की सिफारिशों पर किया गया? नियोगी समिति की सिफारिश पर योजना आयोग का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पॉलिटिक्स ऑफ चरखा नामक पुस्तक के लेखक कौन है? जेबी कृपलानी है। पॉलिटिक्स ऑफ चरखा नामक पुस्तक के लेखक जेबी कृपलानी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी देश द्वारा आयात पर लगाए गए कर को क्या कहते हैं? टैरिफ कहा जाता है। किसी देश द्वारा आयात पर लगाए गए कर को टैरिफ कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैंकिंग प्रणाली की पुनर्संरचना के संबंध में सुझाव देने हेतु उन्नीस सौ इक्यानवे में किस समिति का गठन किया गया? नरसिंह समिति का गठन किया गया था। नरसिंह समिति का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में किस समिति की अनुशंसा पर की गई? फेरवानी समिति की अनुशंसा पर की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्ण रूप से पहला भारतीय बैंक कौन सा है जिसकी स्थापना अठारह सौ चौरानबे में की गई थी? पंजाब नेशनल बैंक है जिसकी स्थापना अठारह सौ चौरानबे में की गई थी और ये भारत का पहला बैंक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीसी शेयर मूल्य सूचकांक किस देश का है? मैक्सिको का है। आईपीसी शेयर मूल्य सूचकांक मैक्सिको देश का है। अगला क्वेश्चन है, किस पंचवर्षीय योजना की सर्वोच्च प्राथमिकता मानव संसाधन का विकास करना था? आठवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था मानव संसाधन का विकास करना। अगला क्वेश्चन है, भारतीय यूनिट ट्रस्ट की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ चौंसठ में भारतीय यूनिट ट्रस्ट की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रामीण बैंक किन राज्य में नहीं है? सिक्किम और गोवा राज्य में ग्रामीण बैंक नहीं है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक जोत किस प्रकार की है? सीमांत प्रकार की है। भारत में सर्वाधिक जोत सीमांत प्रकार की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहला फूड पार्क कहां पर बनाया गया था? झारखंड के रांची में भारत का पहला फूड पार्क बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है, कृषि दिवस, कृषक दिवस कब मनाया जाता है? तेईस दिसंबर को मनाया जाता है कृषक दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में तालाबों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई कहां पर होती है? तमिलनाडु राज्य में भारत में सर्वाधिक तालाबों के द्वारा सिंचाई होती है तमिलनाडु राज्य में। अगला क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब की गई? उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में भारत में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूरी क्रांति किससे संबंधित है? उर्वरकों के उत्पादन से संबंधित है भूरी क्रांति। नेक्स्ट क्वेश्चन, एच आई पंद्रह सौ किस खाद्य फसल की संकर प्रजाति का नाम है? गेहूं की प्रजाति का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काक रेंज किस पशु की नस्ल का नाम है? गाय के पशु, गाय पशु की नस्ल का नाम है काकरेंज। नेक्स्ट क्वेश्चन, टसर रेशम सर्वाधिक किस राज्य में पैदा किया जाता है? बिहार में सर्वाधिक पैदा किया जाता है टसर रेशम। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मोती देने के लिए इस प्रकार की मछलियां सर्वाधिक प्रसिद्ध हैं। तो किस प्रकार की मछलियां सर्वाधिक प्रसिद्ध है मोती देने के लिए? ऑयस्टर और कोस्टर मछलियां हैं जो मोती देने के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया विजन 2020 दृष्टि पत्र किसने जारी किया? योजना आयोग ने जारी किया था। इंडिया विजन 2020 दृष्टि पत्र योजना आयोग ने जारी किया था। अगला क्वेश्चन है, सुरेश तेंदुलकर समिति का संबंध किससे है? सुरेश तेंदुलकर समिति का संबंध निर्धनता आकलन से है। निर्धनता आकलन से है सुरेश तेंदुलकर समिति का संबंध।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the planned economy of India पुस्तक के लेखक कौन है? The planned economy of India पुस्तक के लेखक डॉक्टर विश्वेश्वरैया डॉक्टर विश्वेश्वरैया हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अनिवार्य लाइसेंसिंग के अंतर्गत कितने उद्योगों को रखा गया है? पांच उद्योगों को रखा गया है। भारत में अनिवार्य लाइसेंसिंग के अंतर्गत पांच उद्योगों को रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औद्योगिक एवं वित्तीय पुनर्गठन बोर्ड की स्थापना कब की गई? वर्ष उन्नीस सौ पचासी में भारत में औद्योगिक एवं वित्तीय पुनर्गठन की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना की गई थी 1956 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य स्तर पर मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश से राज्य स्तर पर मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला प्रथम राज्य मध्य प्रदेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरित सूचकांक कैसे विकसित किया गया? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा हरित सूचकांक विकसित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, हिंदू वृद्धि दर किससे संबंधित है? राष्ट्रीय आय से संबंधित है। हिंदू वृद्धि दर राष्ट्रीय आय से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में प्रथम खनिज नीति कब घोषित की गई? वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में भारत में प्रथम खनिज नीति घोषित की गई थी। Next question, Bokaro steel plant किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया? रूस यानी कि रसिया के सहयोग से बोकारो स्टील प्लांट भारत में स्थापित किया गया था। अगला क्वेश्चन, दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा माल मार्ग पत्तन कौन सा है? मुंबई है। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा माल मार्ग पत्तन मुंबई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में संपदा कर पहली बार कब लागू किया गया? वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में भारत में पहली बार संपदा कर लागू किया गया था 1957 में। अगला क्वेश्चन है, योजना पत्रिका का प्रकाशन किस मंत्रालय द्वारा होता है? सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय मंत्रालय के द्वारा योजना पत्रिका का प्रकाशन होता है सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना कब की गई? 2 अक्टूबर 1975 को क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना की गई 2 अक्टूबर 1975 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृषि वानिकी मत्स्य एवं खनन किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में आरबीआई करेंसी नोट जारी करने के लिए कौन सी प्रणाली अपनाई जाती है? न्यूनतम कोष प्रणाली अपनाई जाती है। भारत में आरबीआई करेंसी नोट जारी करने के लिए न्यूनतम कोष प्रणाली अपनाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, भारत का सर्वाधिक विदेशी मुद्रा किस पदार्थ के आयात पर खर्च होता है? पेट्रोलियम पदार्थ के आयात पर खर्च होता है विदेशी मुद्रा सर्वाधिक पेट्रोलियम पदार्थ के आयात पर खर्च होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गिल्ट एड बाजार का संबंध किससे है? सर्राफा बाजार से है। गिल्ट एड बाजार का संबंध सर्राफा बाजार से है। अगला क्वेश्चन, केंद्र एवं सरकार के मध्य वित्तीय विवादों का निपटारा कौन करता है? वित्त आयोग करता है। केंद्र एवं सरकार के मध्य वित्तीय विवादों का निपटारा वित्त आयोग करता है।
अगला क्वेश्चन है, भारत में गैर योजना खर्च का सबसे महत्वपूर्ण मद क्या है? ब्याज भुगतान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय हरित क्रांति का संबंध किससे है? जैव प्रौद्योगिकी के प्रयोग से है। द्वितीय हरित क्रांति का संबंध जैव प्रौद्योगिकी के प्रयोग से है। अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी तेल शोधन शाला कहाँ पर स्थित है? जामनगर में है। भारत की सबसे बड़ी तेल शोधनशाला जामनगर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडेक्स रेजिडेक्स किससे संबंधित है? भूमि मूल्य से संबंधित है। इंडेक्स रेजिडेक्स भूमि मूल्य से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, देश में सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा उपक्रम क्या है? रेलवे है। देश में सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा उपक्रम रेलवे है। अगला क्वेश्चन, बासेल समिति ने बैंकिंग परिचालनों में अपनी सिफारिशें किस पर दी हैं? जोखिम प्रबंधन पर दी हैं, जोखिम प्रबंधन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संपूर्ण ग्रामीण क्षेत्र में मनरेगा कब लागू किया गया? एक अप्रैल 2008 को मनरेगा लागू किया गया था, एक अप्रैल 2008 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा संगठन ग्रामीण मूलभूत सुविधा विकास निधि बनाए रखता है? नाबार्ड है जो ग्रामीण मूलभूत सुविधा विकास निधि बनाए रखता है, नाबार्ड है। अगला क्वेश्चन है, माल और सेवाओं की कीमतों में गिरावट को तकनीक तकनीकी रूप से क्या कहा जाता है? अपस्फीति कहा जाता है। माल और सेवाओं की कीमत में गिरावट को तकनीकी रूप से अपस्फीति कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में ट्रेजरी बिल किसके द्वारा बेचे जाते हैं? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा भारत में ट्रेजरी बिल बेचे जाते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेरहवें वित्त आयोग द्वारा केंद्रीय कर राजस्व की राज्यों में कितने प्रतिशत की संतुति की गई? बत्तीस परसेंट की संतुति की गई। अगला क्वेश्चन है, पानीपत में स्थापित ऑयल रिफाइनरी किस क्षेत्र की है? सार्वजनिक क्षेत्र की है। पानीपत में स्थापित ऑयल रिफाइनरी सार्वजनिक क्षेत्र की है। अगला क्वेश्चन, करेंसी एंड फाइनेंस पर वार्षिक रिपोर्ट का प्रकाशन किसके द्वारा किया जाता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाता है, आरबीआई के द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, योजना में कोर सेक्टर का क्या तात्पर्य है? चयनित आधारभूत उद्योग होता है। योजना में कोर सेक्टर चयनित आधारभूत उद्योग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शून्य आधारित बजट का क्या अर्थ होता है? हर बार बिल्कुल नए सिरे से बजट तैयार करना, ये शून्य आधारित बजट का अर्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो मुद्रा जिसमें शीघ्र पलायन कर जाने की प्रवृत्ति होती है क्या कहलाती है? हॉट मनी कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? बीएसई बम्बई स्टॉक एक्सचेंज, ये भारत का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष एसईजी विशेष आर्थिक क्षेत्र की नीति की घोषणा की गई थी? वर्ष 2000 में की गई थी। एसईजी विशेष आर्थिक क्षेत्र की नीति की घोषणा वर्ष 2000 में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस वर्ष दशमलव मुद्रा प्रणाली लागू हुई थी? एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन में पहली बार दशमलव मुद्रा प्रणाली लागू हुई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मौद्रिक नीति किस संस्था द्वारा बनाई जाती है? भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के द्वारा भारत में मौद्रिक नीति बनाई जाती है आरबीआई के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रदेश सरकार द्वारा प्रस्तुत बजट अब तक सबसे बड़ा बजट है? झारखंड राज्य द्वारा प्रस्तुत बजट अब तक का सबसे बड़ा बजट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरिद्वार और किस शहर में नमामि गंगे के तहत कई परियोजनाओं को मंजूरी मिली है? वाराणसी में मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंदड़िया व तेजड़िया शब्दावली किससे संबंधित है? शेयर बाजार से संबंधित है। मंदड़िया और तेजड़िया शब्दावली शेयर बाजार, शेयर मार्केट से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति किस मामले में सर्वाधिक सफल रही? गेहूं और चावल के उत्पादन में हरित क्रांति सर्वाधिक सफल रही। अगला क्वेश्चन है, हड्डियों एवं दांतों में मुख्य रूप से कौन सा रसायन होता है? कैल्शियम पाया जाता है। हड्डियों और दांतों में कैल्शियम पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है जिसका परिणाम क्या होता है? तो हीमोफीलिया रोग की वजह से रक्त नहीं जमता है, रक्त का नहीं जमना ये हीमोफीलिया अनुवांशिक रोग की वजह से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? 120 से 80 होता है मनुष्य का सामान्य रक्तचाप। अगला क्वेश्चन है, मलेरिया किसके द्वारा होता है? मादा एनाफिलिस मच्छर के द्वारा मलेरिया रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टरों द्वारा प्रयुक्त शब्द सीएटी स्कैन क्या होता है? कंप्यूटराइज्ड एक्सियल टोमोग्राफी होता है। CAT scan computerised axial tomography होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पसीना निकलने से शरीर का सबसे उपयोग कार्य क्या होता है? शरीर का ताप नियंत्रित रहता है पसीना निकलने की वजह से। अगला क्वेश्चन है, टेटनस रोग किस जीवाणु से होता है? क्लोस्ट्रीडियम टेटेनी की वजह से टेटनस रोग होता है। अगला क्वेश्चन, एंथ्रोपोलॉजी क्या है? मानव विज्ञान का अध्ययन करना एंथ्रोपोलॉजी कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? पीयूष ग्रंथि को कहा जाता है मास्टर ग्रंथि। पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है मानव शरीर की पीयूष ग्रंथि को। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप मानव शरीर में उरोस्थि को कहाँ पाएंगे? जांघ में पाई जाती है उरोस्थि। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर के किस भाग में पायरिया रोग लगता है? तो पायरिया रोग कहाँ पर लगता है? दांत और मसूड़ों में लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कणिकाएं कहाँ पर बनती हैं? अस्थि मज्जा में बनती हैं। लाल रक्त कणिकाएं अस्थि मज्जा में बनती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर के थर्मोस्टेट यानी कि ताप स्थिरांक का काम करने वाली ग्रंथि कौन सी है? हाइपोथैलेमस है जो ताप नियंत्रित करती है। शरीर की हाइपोथैलेमस ग्रंथि है जो शरीर का तापमान नियंत्रित करती है। अगला क्वेश्चन है, पक्षियों के अध्ययन के विज्ञान को क्या कहा जाता है? ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। पक्षियों के अध्ययन के विज्ञान को ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस रक्त समूह के व्यक्तियों को सार्वभौमिक दाता यानी कि यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है? ओ ग्रुप के व्यक्तियों को यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अवशोषित भोज्य पदार्थ को प्रोटोप्लाज्म में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? एसिमिलेशन कहलाती है, एसिमिलेशन कहलाती है। अवशोषित भोज्य पदार्थ को प्रोटोप्लाज्म में बदलने की प्रक्रिया एसिमिलेशन कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रैकोमा रोग किस अंग से संबंधित रोग है? आंख से संबंधित रोग होता है ट्रैकोमा रोग, आंख से संबंधित रोग होता है। अगला क्वेश्चन, इंसुलिन, एड्रेनलिन, थायरॉक्सिन और हीमोग्लोबिन में कौन सा हार्मोन नहीं है? तो हीमोग्लोबिन एक हार्मोन नहीं होता है, ये रक्त में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी मनुष्य के द्वारा श्वसन में एक बार में खींची गई हवा कितनी होती है? 500 मिमी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों से रक्त आता है और दांत हिलने लगते हैं? विटामिन सी की कमी के कारण मसूड़ों से रक्त आता है और दांत हिलने लगते हैं, विटामिन सी की कमी के कारण। अगला क्वेश्चन है, वयस्क मानव ढांचा कितनी हड्डियों पर आधारित होता है? 206 हड्डियों पर आधारित होता है वयस्क मानव ढांचा, 206 हड्डियां होती हैं वयस्क मानव में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खारे नमकीन जल में कौन सा पेड़ उग सकता है? मैंग्रोव वन है जो खारे नमकीन जलों में उग सकता है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य का मेरुदंड किससे संरक्षित होता है? कशेरुक से संबंधित संरक्षित होता है। मनुष्य का मेरुदंड कशेरुक से संरक्षित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि कोई व्यक्ति दोषपूर्ण द्विकपर्दी वाल्व से पीड़ित है तो उसके शरीर का कौन सा अंग रोगग्रस्त होता है? फुफ्फुस होता है जो रोगग्रस्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मादा पशुओं में बच्चा पैदा होते समय कौन सा हार्मोन अधिक सक्रिय होता है? ऑक्सीटोसिन हार्मोन है जो अधिक सक्रिय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके दूध में वसा की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है? रेंडियर के दूध में सर्वाधिक वसा की मात्रा पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, ऊन के लिए विख्यात पशु पश्मीना क्या है? तो पश्मीना एक बकरी की नस्ल होती है, बकरी की नस्ल होती है पश्मीना। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस स्तनधारी के दूध में जल की मात्रा सबसे कम होती है? मादा हाथी के दूध में जल की मात्रा सबसे कम होती है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में एंट अमीबा हिस्टोलिका कहाँ पर पाया जाता है? आंतों में पाया जाता है। एंट अमीबा हिस्टोलिका हिस्टोलिटिका आंतों में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मच्छर में मलेरिया परजीवी का जीवन चक्र किसने खोजा था? रोनाल्ड रास ने खोजा था। मच्छर में मलेरिया परजीवी का जीवन चक्र रोनाल्ड रास ने खोजा था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसमें रक्त नहीं होता किंतु वो श्वसन करता है? हाइड्रा में रक्त नहीं होता है लेकिन वो श्वसन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? बारह जोड़े होते हैं। मानव शरीर में पसलियों के बारह जोड़े होते हैं।
अगला क्वेश्चन है, स्तनधारियों में लाल रुधिर कणिकाओं का निर्माण कहाँ पर होता है? अस्थि मज्जा में होता है। लाल रुधिर कणिकाओं आरबीसी का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। आरबीसी का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? लेमार्क और ट्रेबिनेस ने किया था। सर्वप्रथम जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग लेमार्क और ट्रेबिरेनस ने किया था। अगला क्वेश्चन है, वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? थियोफ्रेस्टस हैं वनस्पति विज्ञान के जनक। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुष्पों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? एंथोलॉजी कहा जाता है। पुष्प यानी फूलों के अध्ययन को एंथोलॉजी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वनस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? कोलकाता में है। भारतीय वनस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कोलकाता में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे वर्गिकी का पितामह कहा जाता है? कार्ल वॉन लीनियस को वर्गिकी का पितामह कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, वर्गीकरण की आधारीय इकाई क्या है? स्पेसीज होती है। वर्गीकरण की आधारीय इकाई स्पेसीज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणु की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? ल्यूवेन हॉक ने सर्वप्रथम जीवाणु की खोज की थी। अगला क्वेश्चन, वास्तविक केंद्रक किसमें अनुपस्थित होता है? जीवाणुओं में नहीं पाया जाता है। वास्तविक केंद्रक जीवाणुओं में नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भोजन की विषाक्तता उत्पन्न होती है। क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम के द्वारा भोजन की विषाक्तता उत्पन्न होती है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी बीमारी जीवाणुओं के द्वारा होती है? कुष्ठ बीमारी है जो जीवाणुओं के द्वारा होती है मानव शरीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृक्षों की छालों पर उगने वाले कवकों को कहते हैं कार्टिकोल्स कहा जाता है। जो वृक्ष के छालों पर कवक उगते हैं उन्हें कार्टिकोल्स कहते हैं। अगला क्वेश्चन, पौधे क्या उत्सर्जित करते हैं? रात में कार्बन डाइऑक्साइड और दिन में ऑक्सीजन उत्सर्जित करते हैं पौधे। नेक्स्ट क्वेश्चन, रसोई गैस का मिश्रण क्या है? ब्यूटेन और प्रोपेन होता है। रसोई गैस का मिश्रण ब्यूटेन और प्रोपेन होता है। अगला क्वेश्चन, उष्मा का सबसे अधिक उष्मारोधी धातु कौन सी है? एल्युमिनियम होती है। सबसे अधिक उष्मारोधी धातु एल्युमिनियम होती है। अगला क्वेश्चन है, वाट को किसमें प्रकट कर सकते हैं? जूल प्रति सेकंड में वाट को प्रकट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्कोहल उद्योग में किस कवक का प्रयोग होता है? ईस्ट का प्रयोग किया जाता है। अल्कोहल उद्योग में ईस्ट का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कपड़े से स्याही और जंग के धब्बे छुड़ाने के लिए किसका प्रयोग होता है? ईथर का प्रयोग किया जाता है। कपड़े से स्याही और जंग के धब्बे छुड़ाने के लिए ईथर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रांसफार्मर का प्रयोग किसको नियंत्रित करने में क्यों होता है? धारा को नियंत्रित करने के लिए ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन, ग्रेफाइट, ग्रेफाइल और बेसाल्ट में से कौन सी रूपांतरित चट्टान है? ग्रेफाइट ग्रेनाइट होती है रूपांतरित चट्टान। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेखीय संवेग संरक्षण किसके बराबर है? न्यूटन के द्वितीय नियम के संरक्षण के बराबर होता है रेखीय संवेग संरक्षण। अगला क्वेश्चन है, सोच में नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रेनाइट, ग्रेफाइल और बेसाल्ट में से कौन सी रूपांतरित चट्टान है? तो ग्रेनाइट रूपांतरित चट्टान होती है। अगला क्वेश्चन है, रेखीय संवेग संरक्षण किसके बराबर होता है? न्यूटन के द्वितीय नियम के बराबर है रेखीय संवेग संरक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूक्ष्म जीवाणुओं से प्राप्त वे तत्व कौन से हैं जिनका उपयोग सूक्ष्म जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए किया जाता है? प्रतिजैविक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम अवधारणा की पुष्टि कौन करता है? ऊर्जा संरक्षण का नियम करता है। अगला क्वेश्चन है, आदर्श गैस की ऊर्जा किस पर आधारित होती है? तापमान पर आधारित होती है। आदर्श गैस की ऊर्जा तापमान पर आधारित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेट्रोलियम की गुणवत्ता किसमें प्रदर्शित की जाती है? पेट्रोलियम की गुणवत्ता किससे प्रदर्शित की जाती है? ऑक्टेन नंबर से प्रदर्शित की जाती है पेट्रोलियम की गुणवत्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाष्प भट्टी में किससे आयरन ऑक्साइड उपचयित होता है? कार्बन से आयरन ऑक्साइड उपचयित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमि के अपमार्जन में योगदान देने वाला जीव कौन सा है? केचुआ होता है। भूमि के अपमार्जन में योगदान देने वाला जीव केचुआ होता है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में रहता है? हाइड्रोजन है जो सूर्य में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, हाइड्रोजन तत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीरा क्या है? हीरा शुद्ध कार्बन का क्रिस्टलीय रूप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध बिग बैंग थ्योरी किस मुख्य सिद्धांत पर आधारित है? ऊष्मागतिकी के सिद्धांत पर आधारित है बिग बैंग थ्योरी, ऊष्मागतिकी के सिद्धांत पर आधारित है। अगला क्वेश्चन है, प्रेशर कुकर में खाना क्यों जल्दी पकता है? क्योंकि प्रेशर कुकर में बढ़ा हुआ प्रेशर उबलन बिंदु यानी कि क्वथनांक बढ़ा देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने नापा था? सर्वप्रथम रोमन ने प्रकाश का वेग नापा था। अगला क्वेश्चन, मौसम के उतार चढ़ाव अधिकतम कहाँ पर होते हैं? सब ट्रॉपिक यानी कि उपोष्ण प्रदेश में सर्वाधिक मौसम के उतार चढ़ाव होते हैं सब ट्रॉपिक में। अगला क्वेश्चन है, अल्टीमीटर से क्या मापते हैं? अल्टीमीटर से भूतल की ऊंचाई नापी जाती है। अल्टीमीटर से भूतल की ऊंचाई नापते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रायोजेनिक इंजन का प्रयोग किसमें होता है? रॉकेट में होता है। क्रायोजेनिक इंजन का प्रयोग रॉकेट में किया जाता है। Next question, law of floating का सिद्धांत किसने दिया था? आर्किमिडीज ने दिया था। लॉ ऑफ फ्लोटिंग का सिद्धांत आर्किमिडीज ने दिया था। Next question, electron, proton, neutron और पॉजिट्रॉन इनमें से सबसे बड़ा कण कौन सा है? सबसे बड़ा इलेक्ट्रॉन होता है। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और पॉजिट्रॉन में सबसे बड़ा कण इलेक्ट्रॉन होता है। अगला क्वेश्चन, दूध उबालने की स्फुर पश्चता कितनी होती है? 100 डिग्री सेल्सियस होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा तत्व रासायनिक रूप में धातु व अधातु दोनों के समान कार्य करता है? बेरान तत्व है जो रासायनिक रूप से धातु व अधातु दोनों रूपों में कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एस्बेस्टस क्या है? रेशा युक्त खनिज होता है एस्बेस्टस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी फसल मृदा में नाइट्रोजन यौगिकरण को बढ़ाती है? बीन्स है जो मृदा में नाइट्रोजन यौगिकरण को बढ़ाती है, बीन्स है। अगला क्वेश्चन, पके हुए अंगूरों में क्या होता है? ग्लूकोज होता है। पके हुए अंगूर में ग्लूकोज सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से जेलीफिश के नाम से किसे जाना जाता है? आरिलिया को जाना जाता है। जेलीफिश के नाम से आरिलिया को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, वॉशिंग मशीन का कार्य किस सिद्धांत पर आधारित है? अपकेंद्रण पर आधारित है। वॉशिंग मशीन का कार्य अपकेंद्रण सिद्धांत पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यून तापमानों यानी कि क्रायोजेनिक्स का अनुप्रयोग होता है। अंतरिक्ष यात्रा, चुंबकीय प्रोत्थापन और दूरमिति में न्यून तापों तो न्यून तापमानों यानी कि क्रायोजेनिक्स का अनुप्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन, द्रव बूंद की संकुचित होकर न्यूनतम क्षेत्र घेरने की प्रवृत्ति का कारण क्या होता है? पृष्ठ तनाव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रैखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर जेट इंजन कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में निम्न में से कौन सी फसल सहायक है? फली बीन्स होती हैं जो नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में सहायक होती है। अगला क्वेश्चन, नाबार्ड इनके राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में है नाबार्ड का मुख्यालय। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान भोपाल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कीर्तन नृत्य भारत के किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? पश्चिम बंगाल का लोक नृत्य है कीर्तन नृत्य। Next question, a tale of two cities पुस्तक के लेखक कौन है? कार्ल मार्क्स हैं। A tale of T a tale of two cities पुस्तक के लेखक कार्ल मार्क्स हैं। अगला क्वेश्चन, डेनमार्क की राजधानी क्या है? कोपेनहेगन है डेनमार्क की राजधानी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुंचिकल जलप्रपात किस नदी पर है? वराही नदी पर है। कुंचिकल जलप्रपात वराही नदी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोरमी गांव बंदरगाह कहां पर स्थित है? गोवा राज्य में है। मोरमी गांव बंदरगाह गोवा राज्य में है। अगला क्वेश्चन, डेनमार्क की मुद्रा क्या है? डेनमार्क की मुद्रा क्रोन है। अगला क्वेश्चन, स्वेज नहर की लंबाई कितनी है? 160 किलोमीटर है स्वेज नहर की लंबाई। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्वेज नहर की लंबाई 160 किलोमीटर है। स्वेज नहर भूमध्य सागर और लाल सागर को अलग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाबार्ड की स्थापना कब की गई थी? 12 जुलाई 1982 को नाबार्ड की स्थापना की गई थी। और नाबार्ड का मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में नाबार्ड का मुख्यालय है। मुंबई में नाबार्ड का मुख्यालय है। अगला क्वेश्चन है, काजरी किस भारतीय राज्य का लोकप्रिय लोक नृत्य है? उत्तर प्रदेश का लोकप्रिय नृत्य है। काजरी उत्तर प्रदेश का लोकप्रिय नृत्य है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और बांग्लादेश के बीच पहली बार बस सेवा की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस जून उन्नीस सौ निन्यानवे को भारत और बांग्लादेश के बीच पहली बार बस सेवा की शुरुआत हुई थी उन्नीस जून उन्नीस सौ निन्यानवे को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है? ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग ये विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग है। अगला क्वेश्चन, विश्व की सबसे बड़ी रेल सुरंग कौन सी है? सीकन रेल सुरंग जो कि जापान में है, ये विश्व की सबसे बड़ी रेल सुरंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रेनाडा द्वीप किस सागर में स्थित है? कैरेबियन सागर में है ग्रेनाडा द्वीप, कैरेबियन सागर में है। अगला क्वेश्चन, पोर्ट ऑ प्रिंस किस देश की राजधानी है? हैती की राजधानी है पोर्ट ऑ प्रिंस, हैती देश की राजधानी है। अगला क्वेश्चन है, सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? गोवा राज्य में है सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य, मोस्ट इंपॉर्टेंट पक्षी अभ्यारण्य है और ये गोवा राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सबसे बड़ी सड़क सुरंग कौन सी है? सेंट गोथार्ड सुरंग जो कि स्विट्जरलैंड में है, ये विश्व की सबसे बड़ी सड़क सुरंग है, सेंट गोथार्ड सुरंग। अगला क्वेश्चन, बाल गंगाधर तिलक का उपनाम क्या है? लोकमान्य है बाल गंगाधर तिलक का उपनाम लोकमान्य है। अगला क्वेश्चन, लोकनायक के नाम से किसे जाना जाता है? जयप्रकाश नारायण को लोकनायक के नाम से जाना जाता है। अगला और लास्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा बांध कंक्रीट कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? ग्रांड कोली बांध जो कि कोलंबिया नदी अमेरिका में है, ये विश्व का सबसे बड़ा बांध है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसकी नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। और कमेंट करके बताइए कि ऐसी वीडियोस आपको और भी चाहिए तो हम इस पर और भी वीडियोस बनाएंगे। टेलीग्राम चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं ज्वाइन किया है तो प्लीज़ टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।